हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में आपको Paytm App से पर्सनल लोन अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूं, स्टेप बाय स्टेप, बिल्कुल इजी भाषा में, इजी प्रोसेस के साथ। यदि इस वीडियो को कोई बच्चा भी देखता है तो वो भी अप्लाई कर सकता है एक पर्सनल लोन के लिए। तो आज मैं इस तरीके से आपको बताने वाला हूँ, एक एक पॉइंट बताने वाला हूँ कि आपको ये पैसा कौन देना है, यानी कि जो भी डाउट है वो सारे क्लियर हो जाएंगे। इसके बाद आपको कोई भी दूसरी वीडियो को नहीं देखना पड़ेगा। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को आपको बिल्कुल एंड तक वॉच करना है, क्योंकि एंड में मैं आपको एक ऐसा पॉइंट बताने वाला हूं जो कि मैंने नोट किया है अपनी कॉपी में, और आपको बिल्कुल पूरा कैलकुलेशन के साथ बताऊंगा कि आपको ये कैसे करना चाहिए, वो आपको एंड में ही मिलेगा। और इसके लिए आपके पास पैन कार्ड, आधार कार्ड और आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए और आप इसके लिए लोन को अप्लाई कर सकते हो। स्मार्टफोन तो सभी के पास होता है और पेटीएम ही सभी लोग यूज करते हैं। तो आपको जो है पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप मैं बताने वाला हूं। यदि कोई प्रॉब्लम या कोई क्वेश्चन आपके माइंड में रह जाता है या छूट जाता है मेरे से, तो आप मुझसे जो है व्हाट्सएप ग्रुप पे भी ज्वाइन कर सकते हो। व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे कि आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो कॉल पे, वीडियो कॉल पे, मैसेज के थ्रू, यानी कि पूरा सॉल्यूशन आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना, आप यहाँ पे आ जाओगे डायरेक्टली। वैसे तो Paytm App को जनरली सभी लोग यूज करते हैं, आपको बस इसको अपडेट कर लेना यदि अपडेट नहीं है तो, और उसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओपन करना। यदि अभी तक आपने इस पे जो है अपना अकाउंट नहीं बनाया तो आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, ओटीपी को फिल करना है और आपको इसमें अपना बैंक अकाउंट लिंक कर लेना है, एटीएम कार्ड के थ्रू यूपीआई पिन बना लेना है। यदि ये सब आपने बनाया हुआ है तो आपको बस ऐप को ओपन कर लेना है। आपको सबसे ऊपर सर्च बॉक्स मिल जाएगा, इस पर आपको यहाँ क्लिक करना और आप यहाँ अपनी प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करके भी ये वाला ऑप्शन आपको सर्च कर लेना है। इसमें पर्सनल लोन, तो आपको दो सर्विस में एक पर्सनल लोन का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पे आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ पे अपनी कुछ बेसिक डिटेल्स को फिल करना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड नंबर फिल करना है और जो पैन कार्ड पे नेम अवेलेबल है वो आपके सामने आ जाएगा। पैन कार्ड पे जो डेट ऑफ बर्थ अवेलेबल है उस डेट ऑफ बर्थ को आपको फिल करना है। ग्रीन टिक यहाँ पे आ जाएगा। आपको यहाँ पे ईमेल आईडी को फिल करना है अपनी, जिस पे कि आपके लोन से रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट है डॉक्यूमेंट है वो सभी सेंड किए जाएंगे। Welcome letter, tax invoice, repayment schedule, यानी कि जो डेट है वो कब की फिक्स गई है वो सभी आपके ईमेल आईडी पे सेंड किए जाएंगे। जैसे लोन एग्रीमेंट, आपको यहाँ पे जो है नीचे आना, I agree to term and condition को रीड कर लेना है, यानी कि जिस ऐप की, जिस ऐप से जो लोन ले रहे हो उसकी क्या टर्म एंड कंडीशन है वो सभी को रीड कर लेना है। प्राइवेसी पॉलिसी को इस पर क्लिक करके रीड कर लेना है, जिससे कि आपको बाद में कोई भी प्रॉब्लम ना हो कि इसकी क्या टर्म एंड कंडीशन की क्या फीस एंड चार्जेस थे, वो सभी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे आपको I have to consent Aditya Birla finance limited पे भी क्लिक कर देना है, यानी कि लोन लेने के लिए आपको इन दोनों को टिक करना होगा। तो मैं आपको पूरा स्टेप बता रहा हूँ, इसीलिए इनमें आपको इसको क्लियर कर दे रहा हूँ। ये लोन लेने के लिए मैंडेटरी है, जब भी आप ले सकते हो। और जो लोन आपको प्रोवाइड करा रही है वो कौन सी कंपनी है, यानी कि पेटीएम तो मेन कंपनी है, लेकिन पेटीएम के पास पैसा नहीं है, उससे भी एक कंपनी ने टाई अप किया हुआ है, वो है आदित्य बिरला फाइनेंस लिमिटेड। यानी कि जिस पर्सन से आप लोन ले रहे हो वो लेंडर हो जाता है, चाहे कोई भी दिला रहा हो आपको, जो पर्सन आपको पैसे प्रोवाइड करा रहा है वो लेंडर होता है। जैसे कि इस केस में Aditya Birla finance limited company है। आपको यहाँ प्रोसीड पे क्लिक करना, आपको अपनी ऑक्यूपेशन डिटेल्स फिल करनी होगी कि आप किस प्रकार का काम करते हो, सैलरी करते हो या फिर आप जो सेल्फ एम्प्लॉयड हो। आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, सैलरी या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड या फिर आपका खुद का बिजनेस है। यदि आप नॉट एम्प्लॉयड हो तो वो आपको सेलेक्ट कर लेना, अपनी कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको यहाँ सेलेक्ट करने लेना। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा आपको यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट कर लेना, जैसे मैंने किया है। और आपको यहाँ पे अपनी कंपनी का या फिर शॉप का या फिर बिजनेस का जो नेम है वो फिल कर देना, और आपकी जो एनुअल इनकम है वो कितनी है वो फिल करनी है। और आपको यहाँ पे अपना home address pin code fill कर देना है। लोन किस कारण से ले रहे हो, क्या पर्पज है इस पैसे को लेने का आपका, जैसे कि हमारी तो मेडिकल की इमरजेंसी है, आप चाहो होम रेनोवेशन, आपके सामने काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन आएंगे, किसी एक को अपने अकॉर्डिंग आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना और जिसके लिए भी ले रहे हो, नहीं तो अदरवाइज किसी को भी आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना और कंफर्म पे टिक करना है। आपके लिए एक ऑफर जनरेट किया जाएगा बेस्ट, यानी कि बेस्ट ऑफर जनरेट किया जाएगा। आपको यहाँ पे 58 सेकंड का वेट कर लेना है। यदि आपके सामने ऑप्शन आता है समथिंग वेंट रॉन्ग, यानी कि आपसे सामने ये ऑप्शन आएगा समथिंग वेंट रॉन्ग, कि आप अभी लोन नहीं ले सकते हो, तो आपको घबराना नहीं है। मेरे सामने भी ये ऑप्शन आया था, एक दिन आया था पूरा, लेकिन मैंने एक दो दिन का वेट किया और फिर से मैंने चेक किया तो मुझे यहाँ पे एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपये का जो ऑफर है वो आ चुका है और इंटरेस्ट रेट भी काफ़ी ज़्यादा कम है, वो मैं आपको आगे यहाँ दिखाने वाला हूँ। जैसे कि देख सकते हो, कॉन्ग्रेचुलेसन, आपको एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपये का लोन अमाउंट का ऑफर आया है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। और दोस्तों यदि आपको समथिंग वेंट रॉन्ग का एक ऑप्शन आता है तो आपको इस टाइम वेट कर लेना है, बस छोड़ देना है, आपको दो दिन बाद चेक करना है, फिर से उसी पे क्लिक करके तो आपको वहाँ पे लोन का ऑफर हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। नाइन्टी नाइन परसेंट तो चांस है कि ऑफर आ जाएगा। बस आपका सिविल जो है सेवन हंड्रेड से ऊपर होना चाहिए। यदि आपको सिविल चेक करना है ना नहीं आता है रियल वाला, तो उसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है, बिल्कुल फ्री में चेक कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अब आप यहाँ देख सकते हो, आप इससे जो मिनिमम लोन है यानी कि कम से कम दस हज़ार का ले सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा जितने का ऑफर जनरेट हुआ है उतने का आप इससे ले सकते हो। आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाते हैं ईएमआई के, यानी कि आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट नहीं कर सकते हो कि मुझे ये वाली ईएमआई सेलेक्ट करनी है या फिर ईएमआई। आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, इनमें से किसी एक को सेलेक्ट करना होगा। अठारह मंथ की ईएमआई इतनी बनेगी और चौबीस मंथ की ईएमआई नौ हज़ार दो सौ तेरह रुपये की बनेगी। और आप यहाँ पे देख सकते हो आपको अमाउंट कितना मिलेगा टोटल। यदि आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हो मेरे केस में बता रहा हूँ या आपके केस में ये कुछ भी हो सकता है। आपको यहाँ पे अमाउंट गेट पे यहाँ क्लिक कर देना, जैसे कि एक लाख बासठ हज़ार रुपये आपको ये वाला अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कराया जाएगा, क्योंकि जो लोन अमाउंट है वो एक लाख इकहत्तर रुपया और फोर पॉइंट यानी कि सवा चार plus GST processing fees आपके लोन अमाउंट में से कट के आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट करा दी जाएगी एक लाख बासठ हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये। और टोटल जो पेमेंट होगा यानी कि जो जैसे कि 18 मंथ से सेलेक्ट किया है तो टोटल जो पेमेंट है आपके पास से कितना जाएगा ब्याज प्लस ईएमआई के जोड़कर दे सकते हो एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपये आपके जो है लोन अमाउंट है टोटल जाएगा वो दो लाख आठ हज़ार तीन सौ बत्तीस रुपये आपके बैंक अकाउंट से जाएगा। और कोई भी आपको चार्ज नहीं देना, जो कि अठारह मंथ में आपको ग्यारह हज़ार पाँच सौ चौहत्तर रुपये की ईएमआई देनी है। जो इंटरेस्ट रेट है वो दो हज़ार चौहत्तर रुपये टोटल पर मंथ जाएगी। यदि आप ये वाली सेलेक्ट करते हो नौ हज़ार दो सौ तेईस तो आप देख सकते हो कि आपको जो टोटल पेमेंट है वो दो लाख इक्कीस हज़ार रुपये कुछ अमाउंट का करना होगा। अब आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करना, आपको अपने यहाँ पे सेल्फी को अपलोड करना होगा केवाईसी को कंप्लीट करने के लिए। आपको ये बात ध्यान रखनी है कि आपने जो है सन ग्लास यानी चश्मा नहीं पहनना चाहिए और आपके पीछे कोई भी बैकग्राउंड में कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई अदर पर्सन नहीं होना चाहिए और आपका जो फोटो है बिल्कुल भी ब्लर नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका जो लोन है वो कैंसिल भी कर दिया जाता है। आपको यहाँ टेक अ सेल्फी नाउ पे क्लिक करना, सेल्फी को आपको ऐसे क्लिक कर लेना और अपनी सेल्फी को यहाँ अपलोड कर देना। सेल्फी अपलोड होने के बाद आपकी जो केवाईसी है वो वेरीफाई की जाएगी 59 सेकंड में। यदि नहीं की जाती तो आपको इसके लिए भी ऑप्शन यहाँ आ जाता है कि आप जो अपनी केवाईसी आधार कार्ड के थ्रू कर सकते हो, यूज आधार टू कंप्लीट और केवाईसी पे आपको यहाँ क्लिक करना है ना। आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है। ये वाला जो कैप्चा कोड है एज it is आपको यहाँ फिल करना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करना। आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड की जाएगी, उस ओटीपी को आपको फिल करना और यहाँ पे आपको कोई भी एक शेयर कोड फिल कर देना है one two three zero three two eight, यानी कि अपने मन से चार नंबर का कोई भी कोड आपको यहाँ पे फिल कर देना और प्रोसीड पे क्लिक करना है। और जो आप कोड आपने वहाँ फिल किया था वही कोड आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और आपको यहाँ सबमिट पे क्लिक करना और आपकी केवाईसी सक्सेसफुली हो जाएगी। जैसे कि देख सकते हो केवाईसी वेरीफाइड सक्सेसफुली हो चुकी है। आपका जो पूरा डाटा है आपके आधार कार्ड से ले लिया जाएगा, आपका एड्रेस, आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ और आपको यहाँ पे इस टर्म एंड कंडीशन को रीड कर लेना है। जो आपका परमानेंट एड्रेस है वही आपका करंट एड्रेस है। आपको यहाँ प्रोसीड पे टिक करना है। आपकी जो प्रोसेसिंग है वो लोन की की जाएगी। प्रोसेसिंग और लोन आपको बस नेक्स्ट वेट करना है। जितने भी जो बैंक अकाउंट है आपके Paytm App में लिंक है वो आपके सामने यहाँ पे दोनों बैंक अकाउंट आ जाएंगे। और बस एक बात का आपको यहाँ ध्यान रखना है, जो आपका बैंक अकाउंट है उसका या तो नेट बैंकिंग चालू होनी चाहिए या फिर उस बैंक अकाउंट का आपके पास डेबिट कार्ड होना चाहिए और आपका जो नेम पेटीएम में है वही आपके बैंक में होना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हो, यानी कि सभी में आधार कार्ड में, पैन कार्ड में, बैंक में जो नेम है बिल्कुल सेम होना चाहिए, एक भी नंबर एक भी वर्ड की स्पेलिंग की मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। यदि आपका बैंक नहीं आता है तो आपको add a new bank account पे यहाँ क्लिक करना है और आपको अपना बैंक अकाउंट को डिटेल्स को फिल कर देना और आपके बैंक अकाउंट में एक रुपये अमाउंट डिपॉजिट किया जाएगा जो आपको एसएमएस रिसीव हो जाएगा, तो आपका अकाउंट है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। और दोस्तों आगे मैं प्रोसेस आपको इसलिए नहीं दिखा सकता हूं क्योंकि मुझे इस लोन अमाउंट की ज़रूरत नहीं थी और जब भी मैंने इसको नहीं लिया है और जैसे ही मैं इसको यहाँ कंफर्म करूँगा तो जो लोन है वो मेरा बिल्कुल कंफर्म हो जाएगा। और 24 घंटे के अंदर, वैसे तो 7 दिन का समय होता है लेकिन 24 घंटे के अंदर पैसा आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। और एक स्टेप आपको और करना होता है, डायरेक्ट डेबिट सेटअप, यानी कि वो क्या होता है, आपने जो ईएमआई सेलेक्ट की और जो आपकी ईएमआई की डेट सेलेक्ट हुई उसी डेट को आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिकली पैसा डिडक्ट हो जाए, बैंक से कट जाए, यानी कि कोई एजेंट आएगा नहीं आपके पास, पूरा प्रोसेस इसका जो ऑनलाइन है उसी लिए आपको डायरेक्ट डेबिट को सेटअप करना होता है, जो कि आप इंटरनेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड के थ्रू यहाँ पे कर सकते हो, वही असली आपसे मांगा जाता है। अब चलते हैं मेन पॉइंट के ऊपर, जो कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि मैं आपको एक मेन पॉइंट बताने
दोस्तों स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि मैं आपको एक पॉइंट के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको लोन लेते समय इंटर रेट प्रोसेसिंग फीस हर ऐप पे जो है देखनी चाहिए। और दोस्तों आपको जो है यदि आप Paytm App से लोन ले रहे हो, आपने पूरा प्रोसेस देख लिया है, तो आपको जो है Paytm App से लोन लेना काफ़ी ज़्यादा ठीक रहेगा और ऐप के मुकाबले, क्योंकि लोन सारा पूरा प्रोसेस जो है वो ऑनलाइन है, कहीं आपके पास कोई एजेंट नहीं आ रहा है। मैं आपको बता दूं लोन लेना इस ऐप से क्यों ठीक रहेगा। जैसे कि आपको साइड में स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा, वहाँ पे लोन अमाउंट है एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपये का और हमको जो प्रोसेसिंग फीस आठ हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये काट के एक लाख बासठ हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये रिसीव हो जाते हैं। और जो प्रोसेसिंग फीस है हमको चार यानी कि सवा चार परसेंट प्लस जीएसटी की दी जाती है। हम तो यही मानेंगे कि हमको एक लाख बासठ हज़ार रुपये मिला है, हम क्यों मानेंगे कि हमको एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपये मिला है। और ईएमआई इसकी बन जाती है ग्यारह हज़ार पाँच सौ चौहत्तर रुपये पर मंथ की बनती है अठारह मंथ के लिए, जो कि पाँच से छः तारीख को आपको बैंक अकाउंट से कट होती है। और जो टोटल रीपेमेंट है हमारा दो लाख आठ हज़ार तीन सौ बत्तीस रुपये हो जाता है, और मंथली इंटरेस्ट उनके अकॉर्डिंग हो रही है दो हज़ार चौहत्तर रुपये one point twenty one percent per month की। टोटल जो रीपेमेंट है वो दो लाख आठ हज़ार तीन सौ बत्तीस रुपये का हो रहा है। जैसे कि हमने एक लाख बासठ हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये मिलाए, हम तो उसको मानेंगे, तो उसके हिसाब से हमारी जो इंटरेस्ट है वो पैंतालीस हज़ार नौ सौ सात रुपये जा रही है। और, और पेटीएम के हिसाब से जा रही है सैंतीस हज़ार तीन सौ बत्तीस, क्योंकि वो मान रहे हैं कि आपने लोन लिया है एक लाख इकहत्तर हज़ार रुपये का, लेकिन हमसे तो प्रोसेसिंग फीस कट गई, हम उस लोन पैसे को जो है नहीं मानेंगे। अब मान लेते हैं ऑफलाइन में आप किसी से पैसा लेते हो, हम तो एक लाख बासठ हज़ार मान रहे हैं, एक लाख इकहत्तर हज़ार चलो मान ही नहीं रहे हैं। तो वैसे तो दोस्तों सभी जो लोग हैं, जो पर्सन है, आप किसी से लेते हो,
एक लाख बासठ हज़ार रुपये इतना बड़ा लोन अमाउंट होता है, इतना बड़ा अमाउंट होता है, पहले तो देने में लोग झिझकते हैं और जब दे भी देते हैं, मान लीजिए आप जब ज़्यादा ले रहे हो तीन परसेंट की तो मिनिमम होती है, आप ज़्यादा ले रहे हो, कोई ज़्यादा यदि रिलेटिव में है तो आपको जो है दो परसेंट से दे दे तो उसकी इंटरेस्ट रेट तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये हो जाती है एक लाख बासठ हज़ार रुपये की। अब हम इसको कैलकुलेट कर देते हैं, अठारह महीने में अट्ठावन हज़ार तीन सौ बयासी रुपये ब्याज हो जाती है और एक लाख बासठ हज़ार रुपये प्लस प्रिंसिपल जो आपने लिया, और आपको जो है ब्याज दे सकते हो आप, लेकिन प्रिंसिपल में से आपसे बिल्कुल भी पैसा जो है माइनस नहीं होगा। यहाँ पे देखो पेटीएम पे आपको कितना बेनिफिट मिल जाता है कि आपका जो पैसा है वो जो है टुकड़ों में जा रहा है, ब्याज भी जा रही है, मूल भी जा रही है और आपका पैसा भी चुक जाएगा। लेकिन आप ऑफलाइन में ले लेते हो तो ना तो आपका मूल तो यहीं रहेगी, चाहे आप ब्याज दे सकते हो लेकिन मूल आप जो है बिल्कुल नहीं दे सकते हो, क्योंकि जो पैसा है पर्सन है वो नहीं चाहेगा कि पैसे का जो है टुकड़ा हो जाए। तो आपके पास जो टोटल यदि ब्याज भी नहीं देते हो तो दो लाख बीस हजार तीन सौ बीस रुपये हो जाते हैं आपके ऊपर, यदि आप जो ऑफलाइन में ऐसे पैसे उठा लेते हो कहीं से। और यदि आपकी कोई अच्छी सैलरी है पचास से साठ हजार रुपये, तब तो आप इस पैसे को लौटा सकते हो, अदरवाइज आप इस पैसे को कभी नहीं लौटा पाओगे। तो मेरा आपसे यही कहना है कि आपको जो है पर्सनल लोन में ही जाना चाहिए। यदि आप जो है लेना चाह रहे हो पैसे की, यदि आपको रिक्वायरमेंट है तो आपको पर्सनल लोन ही लेना, पेटीएम से ले लो चाहे होम क्रेडिट से ले लो, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये जो मेन चैनल है बेसिकली उसी के लिए जो पर्सनल लोन लेना चाहता है उसको पैसे की रिक्वायरमेंट है। चलिए वीडियो को एंड करते हैं।